हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk के डेली टॉप 50 क्वेश्चन में आपका वेलकम है दोस्तों। तो ये वीडियो का दो सौ छियालीसवां पार्ट दोस्तों, इससे पहले भी 245 पार्ट बनाए जा चुके हैं, वो भी आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो यहाँ डेली मिलने वाले आपको टॉप 50 क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जो कि आने वाले राजस्थान के सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी उपयोगी वाले हैं। तो सभी क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना इस वीडियो को, पूरा वीडियो देखना दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। क्वेश्चन है, राज्य की पहली दुग्ध डेयरी स्थापित की गई थी। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अजमेर में स्थापित की गई थी पहली दुग्ध डेयरी। नेक्स्ट है, निम्न में से किस जगह की पिछवाई चित्रकारी प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, नाथद्वारा की प्रसिद्ध है पिछवाई चित्रकारी। नेक्स्ट है, लंगूरिया गीत किस मेले का आकर्षण है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल करेक्ट है, केला देवी मेले का आकर्षण का केंद्र है लंगूरिया गीत। भाखड़ा बांध एक संख्या किसने दी थी? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, J L Nehru ने दी थी भाखड़ा बांध को एक चमत्कारी विराट वस्तु की संज्ञा। नेक्स्ट है, चौरासी खंभों की छतरी कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बूंदी जिले में स्थित है चौरासी खंभों की छतरी। नेक्स्ट है, मयूरध्वजगढ़ किस दुर्ग को कहा जाता है? गढ़ किस दुर्ग को कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मेहरानगढ़ दुर्ग को कहा जाता है मयूरध्वजगढ़ के नाम से। नेक्स्ट है, कौन सा स्थल पर दुर्ग नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, भीलवाड़ा में स्थित नहीं है कोई भी दुर्ग। इसके अलावा जैसलमेर में सोनार दुर्ग स्थित है, अजमेर में तारागढ़ दुर्ग स्थित है और बीकानेर में जूनागढ़ दुर्ग स्थित है। तो इन तीनों ही जगह दुर्ग स्थित है, भीलवाड़ा में कोई भी दुर्ग स्थित नहीं है। नेक्स्ट है, राजस्थान में अब तक कितनी बार राष्ट्रपति शासन लागू हो चुका है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चार बार राष्ट्रपति शासन लागू हो चुका है। नेक्स्ट है, आहार संस्कृति का विकास हुआ। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मेवाड़ क्षेत्र में हुआ था आहार संस्कृति का विकास। नेक्स्ट है, जसवंत थड़ा कहाँ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जोधपुर में स्थित है जसवंत थड़ा। नेक्स्ट है, किस संप्रदाय के अनुयायी धधकते हुए अंगारों पर अग्नि नृत्य करते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जसनाथी संप्रदाय के लोग करते हैं अग्नि नृत्य धधकते हुए अंगारों पर। नेक्स्ट है, पंचायती राज का उद्घाटन स्थल है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी बगदरी गांव नागौर है, जहां पर पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन किया था। नेक्स्ट है, राजस्थान में रणकपुर के मंदिर का निर्माता कौन था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी धन्ना सेठ था रणकपुर के मंदिर का निर्माता। नेक्स्ट है, रसोई घर में काम आने वाले बर्तन हाटड़ों में क्या संग्रह करके रखा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी नमक, मिर्च मसाले संग्रहित करके रखे जाते हैं हाटड़ो बर्तन में। नेक्स्ट है, हमीमुद्दीन चिश्ती को मीठे साहब के नाम से जनमानस में प्रसिद्धि मिली थी। इनकी दरगाह किस दुर्ग के भीतर स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी गागरोन दुर्ग के भीतर स्थित है हमीमुद्दीन चिश्ती की दरगाह। नेक्स्ट है, परमारों के शासक का प्रमाण बसंतगढ़ का जीर्ण शीर्ण दुर्ग इस जिले में स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी सिरोही जिले में स्थित है, जो कि परमारों के शासक का प्रमाण है बसंतगढ़ का जीर्ण शीर्ण दुर्ग। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या आठ उन्यासी नवासी किस स्थान पर मिलते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी अजमेर में मिलते हैं राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या आठ उन्यासी और नवासी। नेक्स्ट है, चित्रकला संग्रहालय सरस्वती भंडार कहाँ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए उदयपुर में स्थित है चित्रकला संग्रहालय, जिसका नाम है सरस्वती भंडार। नेक्स्ट है, राज्य विधानमंडल का तात्पर्य है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद है राज्य विधानमंडल से तात्पर्य। नेक्स्ट है, कंकड़ पत्थर से ढके मरुस्थलीय भाग को कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी रेग कहते हैं कंकड़ पत्थर से ढके हुए मरुस्थलीय भाग को। नेक्स्ट है, राजस्थान का पहला रोपवे किस जिले में खोला गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है जालोर जिले में खोला गया है पहला रोपवे। नेक्स्ट है, देश का पहला मरु वानस्पतिक उद्यान कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब माचिया उद्यान है पहला मरु वानस्पतिक उद्यान।
नेक्स्ट है, राज्य के किस जिले में जीरे की सर्वाधिक फसल उगाई जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर स बिल्कुल करेक्ट है, जालोर जिले में उगाई जाती है जीरे की सर्वाधिक फसल। ने देश का कुल कितना प्रतिशत लिग्नाइट कोयला का उत्पादन राजस्थान में होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, जो सात परसेंट लिग्नाइट कोयले का उत्पादन है वह राजस्थान राज्य में होता है। नेक्स्ट है, हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड राजस्थान के किस जिले में है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से उदयपुर जिले में स्थित है हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड। नेक्स्ट है, भारत के क्षेत्रफल का कुल कितने प्रतिशत शुष्क भाग राजस्थान राज्य में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से पाँच पॉइंट छः परसेंट भाग है जो कि राजस्थान राज्य में स्थित है शुष्क भाग का। नेक्स्ट है, राजस्थान में सर्वाधिक चीकू का उत्पादन किस जिले में होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है सिरोही जिले में होता है सबसे ज़्यादा चीकू का उत्पादन। नेक्स्ट, राजस्थान के महान क्रांतिकारी गोकुलबाई भट्ट का जन्म किस जिले में हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से सिरोही जिले में हुआ था गोकुलबाई भट्ट का जन्म। नेक्स्ट है, भौतिक स्वरूप से राजस्थान को कुल कितने उप प्रदेशों में विभाजित किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब ग्यारह उप प्रदेशों में विभाजित किया जाता है। नेक्स्ट है, राजस्थान के किस अभ्यारण्य में प्रचुर मात्रा में सागवान के पेड़ पाए जाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य में पाए जाते हैं सागवान के वृक्ष प्रचुर मात्रा में। नेक्स्ट है, चूपा नामक आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब दांत में पहना जाता है चूपा नामक आभूषण। नेक्स्ट है, राजस्थान में जहांगीर महल कहाँ पर है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से पुष्कर में स्थित है जहांगीर महल। नेक्स्ट है, राजस्थान में कुल कितने वन्य जीव अभ्यारण्य है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब कुल मिलाकर 26 वन्य जीव अभ्यारण्य है। नेक्स्ट है, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान की सबसे बड़ी रियासत कौन सी थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ड मारवाड़ रियासत थी क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत। नेक्स्ट है, राजस्थान की महान कवित्री मीराबाई का जन्म कब हुआ था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में हुआ था मीराबाई का जन्म।
राजस्थान में कुल बोए गए क्षेत्रफल में दालों का भाग है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल करेक्ट है, एक चौथाई भाग है दालों का कुल बोए गए क्षेत्रफल में। नेक्स्ट है, राज्य के किस जिले में सर्वाधिक गधे पाए जाते हैं पशु गणना 2012 के अनुसार? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बाड़मेर जिले में पाए जाते हैं सर्वाधिक गधे। नेक्स्ट है, कौन सी परियोजना राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात तथा महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट है, नर्मदा नहर परियोजना है जो कि राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है। नेक्स्ट है, रेल बाबा के नाम से जाना जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, किशन लाल सोनी को जाना जाता है रेल बाबा के नाम से। नेक्स्ट है, आदिवासियों जनजाति में पत्नी अपने पति को छोड़कर दूसरे पुरुष के साथ लग जाती है, यह कौन सी प्रथा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, इसे हम नाता प्रथा कहते हैं। नेक्स्ट है, राजस्थान से प्राप्त सबसे प्राचीन सिक्के कहलाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इन्हें आहत सिक्के या पंचमार्क सिक्के कहते हैं। नेक्स्ट है, राजस्थान का ऐतिहासिक जौहर किस किले में हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, चित्तौड़गढ़ किले में हुआ था ऐतिहासिक जौहर। नेक्स्ट है, बूंदी राज्य की स्थापना की। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, देवी सिंह ने की थी बूंदी राज्य की स्थापना। नेक्स्ट है, राजस्थान का सबसे प्राचीनतम शिलालेख है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, बरली का शिलालेख है सबसे प्राचीनतम शिलालेख। नेक्स्ट है, रावशाही सिक्के किस रियासत से संबंधित थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट है, अलवर रियासत से संबंधित थे रावशाही सिक्के। नेक्स्ट है, डोडिया क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, जैसलमेर रियासत के तांबे के सिक्के थे जिन्हें हम डोडिया कहते हैं। नेक्स्ट है, बिजोलिया शिलालेख के रचयिता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, गुणभद्र है बिजोलिया शिलालेख के रचयिता। नेक्स्ट है, राजपूत राजाओं के समय कौन सा धर्म अधिक लोकप्रिय हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, हिंदू धर्म अधिक लोकप्रिय हुआ था राजपूत राजाओं के समय। नेक्स्ट है, टोंक मुस्लिम रियासत का संस्थापक था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, अमीर खां पिंडारी था टोंक मुस्लिम रियासत का संस्थापक। नेक्स्ट है, खतौली किस जिले में है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री, बूंदी जिले में स्थित है खतौली।